धूल के कणों से होने वाले रोग, यूएन पर्यावरण वर्ष। तो इस समय काफ़ी धूल से परेशानियाँ हो रही हैं दिल्ली में। तो यूजीसी नेट में तो हमेशा ही पर्यावरण में इसे संबंधित क्वेश्चन आते हैं। तो धूल के प्रकार, रोग का नाम। कोयले के धूल कण से जो रोग होते हैं उसे बोलते हैं एंथ्राकोसिस। सिलिका से जो रोग होते हैं धूल के वो होते हैं सिलिकोसिस। और एस्बेस्टास से जो होते हैं वो होते हैं एस्बेस्टासिस। लोहे के कण से सीडी रोसिस। गन्ने की धूल से जो रोग होंगे उसे बोलते हैं बेगासोसिस। और कपास के धूल से जो रोग होंगे उसे बोलते हैं विसिनोसिस। और यूएनए पर्यावरण वर्ष में देखे हुए जो विषय हैं 2013 जल सहयोग वर्ष के रूप में मनाया गया, इसका विषय था। 2014 परिवार कृषि और वर्ष विषय, 2015 मृदा प्रकाश प्रौद्योगिकी, 2016 दलहन वर्ष और 2017 है सतत विकास पर्यटन। तो S Den, golden panda, Sasakawa global 500, right livelihood आदि पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय स्तर से पर्यावरण संरक्षण हेतु दिया जाता है, जिसमें कौन कौन से आते हैं पर्यावरण संरक्षण हेतु? S Den, golden panda, Sasakawa global 500, right livelihood. पारिस्थितिक पिरामिड में विचार सर्वप्रथम चार्ल्स एल्टन ने पेश किया था। आज के पेपर में भी है, दिल्ली में वाटर भी जो सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन माना गया है, जो कि मुंबई में सबसे मतलब शुद्ध वाटर पाया जा रहा है। तो जल इसकी गुणवत्ता का निर्धारण बी ओ डी, जिसको बोलते हैं biological oxygen demand, chemical oxygen demand भी बोलते हैं इसको, तथा पीएच मान के द्वारा यह होता है। डब्ल्यू एच ओ का मानक प्रति लीटर जल में फ्लोराइड की जो मात्रा होनी चाहिए ये पूछा जा सकता है 0.01, तथा आर्सेनिक की जो मात्रा निर्धारित है डब्ल्यू एच ओ द्वारा वो 0.05 से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब एक प्रति लीटर में 0.01 से फ्लोराइड की मात्रा देखना हो और आर्सेनिक जो हो एक लीटर में 0.05 से अधिक नहीं होना चाहिए। वर्षा का जल अशुद्ध नहीं माना जाता क्योंकि इसमें वायुमंडलीय कार्बनिक तत्व एस ओ टू आदि घुले होते हैं। जल की शुद्धता हेतु क्लोरीन का प्रयोग करते हैं। तो आइए देखते हैं रोग और प्रदूषित जल। तो मिनेमाटा जो होता है जल में पारे की अधिकता से होता है। इटाई इटाई जल में कैडमियम की अधिकता से होता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होता है जल में नाइट्रेट की अधिकता से होता है। ये पूछा भी जा चुका है यूजीसी नेट में और टेट में भी। ब्लैक फुट जल में आर्सेनिक की अधिकता से होता है। एस्बेस्टोसिस जो होता है जल में एस्बेस्टस रेशों की अधिकता से होता है। और फ्लोरोसिस जो होता है जल में फ्लोराइड की अधिकता से होता है।
EXAM पॉइंट है, प्रदूषण की अधिकता के कारण दामोदर नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है। सेकंड पॉइंट है, स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार मूल अधिकार है तथा इसे अनुच्छेद इक्कीस में जीवन के अधिकार के साथ जोड़ा गया है। तीसरा पॉइंट है, रामसर संधि आर्द्र भूमि के संरक्षण से जुड़ी संधि है। और चौथा है, फसल चक्र मृदा की उर्वरकता में वृद्धि हेतु अपनाया जाता है। अंटार्कटिका में भारत का पहला केंद्र दक्षिणी गंगोत्री, वहीं आर्कटिक में भारत का पहला केंद्र हिमाद्री है। तो अंटार्कटिका में जो पहला केंद्र है वो दक्षिण गंगोत्री है, लेकिन आर्कटिक में वही इसी को हिमाद्री बोलते हैं। नागार्जुन सागर भारत का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व है। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण एन जी आर बी ए का गठन 2009 में हुआ। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन है। वन महोत्सव जुलाई एवं फरवरी के प्रथम सप्ताह में, जबकि वन जीव सप्ताह अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में। महोत्सव तो जुलाई और फरवरी के प्रथम सप्ताह में, जबकि वन जीव सप्ताह अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में मनाया जाता है। चिपको आंदोलन के नेता सुंदरलाल बहुगुणा जी, जबकि चिपको आंदोलन के पांडुरंग हेगड़े थे। जल प्रदूषण को दूर करने में सहायक वनस्पतियां हैं सिंघाड़ा, हाइड्रिला, एजोला, आइपोनिया, लेमना आदि। पवन ऊर्जा में चीन प्रथम, भारत में तमिलनाडु प्रथम। कीट पक्षी पौधों के उदाहरण है ड्रोस, ड्रोसेरा, यूट्रिकलेरिया, डायोन, डायोनिया आदि है। सर्वाधिक संकटग्रस्त प्रजातियां असम में पाई जाती हैं। भारतीय वन्यजीव बोर्ड, गंगा रिवर बेसिन, अठारहवीं राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग के पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री हैं और टेहरी बांध उत्तराखंड में भागीरथी और वीरांगना नदी के तट पर है। हिमालय के भूकंपीय क्षेत्र में स्थित होने के कारण पर्यावरण विरोधी माना जाता है भागीरथी बांध को। रेडियोधर्मी प्रदूषण जनित रोग के अंतर्गत चरम, रक्त, अस्थि कैंसर आदि शामिल है। भारत में सर्वाधिक रेडियोधर्मी प्रदूषण केरल में पाया जाता है। ऊर्जा स्रोतों में पर्यावरण के सर्वाधिक अनुकूल माना जाता है सौर ऊर्जा। सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है उद्यान है हिमिस यानी लेह में, तथा सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान साउथ बंटन अंडमान निकोबार में स्थित है। रेडियोधर्मी प्रदूषण जनित जो रोग है चर्म, रक्त, अस्थि एवं कैंसर होते हैं। भारत में रेडियोधर्मी प्रदूषण पाया जाता है केरल में। समुद्री शैवाल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत आयोडीन है, जो यूपी टेट 2013 में पूछा गया है। सिल्वीकल्चर संबंधित है सिल्क से। मृदा सुधार हेतु जिप्सम, पायराइट तथा जैविक रसायन के उपयोग हेतु फसल चक्र अपनाना चाहिए। कोरोन औषधि प्राप्त होती है सिनकोना पौधा से। बायोडीजल तैयार किया जाता है जैट्रोफा से। ग्रीन मफलर संबंधित है ध्वनि प्रदूषण से और संक और प्रदूषण संकेतक पौधा माना जाता है लाइकेन को। विश्व वन्यजीव कोष का मुख्यालय है ग्लैंड जो स्विट्जरलैंड में है और बायोटेक सिटी है लखनऊ में। ओजोन परत समताप मंडल में मौजूद पृथ्वी की छतरी के रूप में कार्य करती है, क्योंकि यह सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करके हानिकारक किरणों से हमारी सुरक्षा करती है। इसे डॉब्सन इकाई में मापा जाता है। Chlorofluorocarbon, CFC, methyl bromide, nitrous oxide आदि से ओजोन प्रभावित होता है। अच्छा विकल्प है वृक्षारोपण और सीएफसी उत्सर्जन पर रोक। 16 सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस मनाया जाता है। भारत का सबसे बड़ा पक्षी उद्यान भरतपुर राजस्थान में है। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर अलीपुर कलकत्ता में है और केंद्रीय पक्षी संस्थान इज्जत नगर बरेली में है।
केंद्रीय पक्षी संस्थान जहाँ बरेली में वही सलीम अली पक्षी विज्ञान केंद्र कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। नल सरोवर पक्षी विहार गुजरात में है। पेंगुइन पक्षी अंटार्कटिका में पाया जाता है। विलुप्त डोडो पक्षी डोडो पक्षी मॉरिशस का है। नवाब पक्षी उद्यान उन्नाव में पाया जाता है, जबकि ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन होता है इसमें। और भारत के महान पक्षी वैज्ञानिक डॉक्टर सलीम अली सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जे के जम्मू कश्मीर में है। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग तथा सबसे छोटा हमिंग बर्ड है। सबसे लंबी उड़ान भरने वाली पक्षी इंडियन बस्टर्ड है, जो संकटग्रस्त श्रेणी में शामिल है।